जी ट्वेंटी मुमालिक का इजलास जो हो रहा है ये इजलास बड़ा आहम है निर्षिप, जी ट्वेंटी मुमालिक का इजलास जो हो रहा है ये इजलास बड़ा आहम है प्राइम निस्टर मोदी जी ट्वेंटी की लीडरशिप जो है उसको कैसे इस्तमाल करेंगे हम आपके गुलाम नहीं हैं यही वो फॉरेंट पॉलिसी है जिस फॉरेंट पॉलिसी की सजा हमें निकालने के उसमें मिली थी अनफर्चुनेटली अट ता सेम टाइम पहली बात यह है कि इस पूरी कहानी में जो है वो पाकिस्तान है यह नहीं कि वो G20 में शामल हो या इस हवाले से कोई उसका इंपुट हो या कोई री एक्शन हो या कोई चीज हो पाकिस्तान में जिस चीज़ पे वो डिपेंड करते हैं वो यह है कि कोई बाहर से आएगा तो हमें पैसे देगा या हम बाहर जाएंगे तो कहीं से कर्ज लेके आएंगे यह नहीं दो आपके sources of income है एक कोई visitor आएगा तो आपको बख्षिश देगा और एक आप जाएंगे तो किसी से कुछ मांगतां के लाएंगे लेकिन उनका जो agenda है it's quite busy मतलब वो 45 घंटे गुदारेंगे वहाँ पर इसमें team sessions वो अटेंड कर तो दोस्तों आपने यह छोड़ा एक चीज अच्छी है कि जो आप tweet देख रहे हैं बाजू में चल रहा है यह global leaders को tweet है प्राइम मेंस्टर मोदी जी से मुलाकात करने के बाद तो इससे आप value समझ सकते हो इंडिया की आज के टाइम पर क्या value है चलिए दोस्तों वीडियो देखते हैं मेरा किसी देरी के अगर it is very interesting the sessions he is attending I don't think are the same sessions जो Biden attend कर रहे except for the shit just like joint lunch है joint dinner है वो सब जो कल ही सारे के सारे कल होने वाले हैं so वहाँ पर तो वो होंगे but he is focusing on health और जो food और fertilizer की जो shortage supplies है health और इन चीज़ों पर वो तवज़ो कर रहे हैं so इंडिया का जो agenda है जो set होने वाला है G20 के लिए it is also focused on the issues that he will be addressing in this meeting तो मुझे लगता है कि इंडिया is going to go जो इंडिया जो G20 का agenda set करेगा it is going to be very non-controversial समझे रहां बिलकुल non-controversial एक बात जो foreign minister जैशेकर ने कहा कि India is going to seek to give voice to the global south यह बहुत important है for example यह जो G20 है यह top 20 economy निया के top 20 तो 20 मुल्क हैं लेकिन 75% of the global GDP है समझे आप तो it is a very useful club छोटा ग्रूप होने के वज़े से decision making policy making आसान हो जाती है और because they have so much cloud कि दूसरे countries को को choice नहीं है अगर यह 20 मुल्क मिलकर कोई rules बना लेते हैं तो फिर Gambia या Tanzania या Sri Lanka तो यह नहीं कहींगा के भाई we will not follow these rules हम नहीं थे वहां पर they can't say that so India is saying के यह मुलक जो वहां पर नहीं है हम उनको we will give them voice so for example मेरे ख्याल से G20 में सिर्फ टीन Muslim दिनिया के मुलक आते है 55 57 में Indonesia Turkey Saudi Arabia I don't know Iran है या नहीं depends on which GDP I don't think Iran is coming for this G20 तो बाकी के मुल्क क्या कहेंगे तो India is going to speak for all of these countries in the global south which is very important लेकिं के India is consciously taking a step China नहीं कहा के हम global south के लिए बात करेंगे हालांके China का belt and road initiative is invested in mostly in the global south so that looks very important India is going to raise the concerns of the global south so you just shortages of food, shortages of fertilizer, health care यह दीदार condition यह सारे के सारे global south के issues है लेकिं मुझे ताजुब यह हो रहा है कि अभी तरक जतने भी discussions हुए है अमेरिका और चाइना को लेके they are mostly security related issues, geopolitics के issues है इंडिया जो बात कर रहा है, health और गार्ड़ नहीं समझती कि पाकिस्तान के हवाले से कोई ऐसी बात वहाँ पर होगी क्यूंकि पाकिस्तान is out of this meeting, पाकिस्तान तो इस meeting का हिस्सान नहीं है दुनिया की 20 बड़ी ताकती जो हैं वो इसमें शिरीक होंगी unfortunately हम दुनिया की 20 बड़ी ताकतों में शुमार नहीं होते आने वाले दिनों भी नजर नहीं आ रहा, लेकिन अगर हम अपनी ऐसी कोई policies बनाएंगे और अपनी तरकी की तरफ बढ़ेंगे, यह जो कुछ चल रहा है इस वक्त मुलक के अंदर वो छोड़के तो शायद कभी आने वले वक्त में हमें ऐसा भी वक्त देखने को मिल जाए कि हम भी किसी बड़ी ताकत में शुमार हों एक तो आपको यह बता दें कि इंडियन मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है पी एम मुदी टो विजिट इंडोनेशिया फॉर जी ट्वेंटी समिट और इसी के साथ जो हम साइड लाइन्स मीटिंग की बात करें हैं इसमें यह कहा गया है कि on the sidelines of the summit PM मुदी विल होल बाइलेटरल मीटिंग विज सम ओफ इस काउंटर पार्ट्स और इसमें जैसा कि हमनें बताया कि सिरफ प्रेजिट जो बाइडन या प्रेजिट शीही नहीं पहुंच रहे हैं बलके इसमें रिशी सुनक जो नए प्राइम चांसलर ओलाफ भी वहाँ पर पहुंच रहे हैं तो बड़ी शक्स है जिसना मैंने बताया है कि दुनिया की बड़ी ताकतों की बड़े लीडर्स वहाँ पर मौझूद हों या चाह क्योंके रिशी सोनक वह पहली उनकी इस तरीके से मीटिंग होगी तो हम यह देखेंगे कि वहाँ पर एक बड़ा इवन्ट वो फर्स टाइम अटेंड करने जा रहे हैं तो उनकी बॉडी लैंग्विच क्या रहेगी उनकी मुलाकाते किस किस से होंगी मैं समझती हूं कि उनकी एक मीटिंग तो मैं देख रही हूं कि इंडिया के पी एम मूदी के साथ होगी ऐसा मनसूबा जेरे गोर नहीं है जो पाकिस्तान के वाइटल और फंडामेंटल मसाइल हैं मसलिन गुर्बत है बेरुजगारी है बेदाली है नाइंसाफी है यह जो कुछ हो रहा है इसका कोई जवाब पेश करती हो कि चलेंजी हम यह इंडिस्ट्री इंट्रोड्यूस करा रहे हैं यह आई-टी सेक्टर जो है वो लेकर आ रहा हैं यह इंटरनेशनल इंवस्ट्मेंट के लिए रास्ता कोर रहे हैं बलके उल्टें वो जो इक्दामाद कर रहे हैं काउंटर प्रॉड्यक्टिव और डेली ब्रेटली डिस्ट्रेक्टिव हैं यही जो वजीरे खिजाना ह इन्होंने ऐलान किया कि जी वो हम सूद से पाक मैशियत जो है वो पाकिस्तान में इंट्रिउस कराने वाले वो जो उन्होंने कहा कि सुप्रिम कोट में अफील के अवाले से तो ये जब आपकी मेंटालेटी हो तो इसका मतलब ये है कि आपने एक लूजर किसम का पोस्चर जो है उसको अपना मकदर समझ लिया है और अब उसमें किसी तरह की कोई गुंजाश नहीं है तब दिली की अच्छा बरस्ते सब लास्ट क्वेस्टन मैं आप सिर जानूंगे अगर हम इसको सारी सिच्वेशन को सम अप करें तो क्या आप समझते हैं कि इस बड़ी अहां मीटिंग के बाद जी ट्वेंटी में और जो अब और भी मीटिंग्स होंगे इन सब के बाद हम ये कह सकते हैं कि ना सरफ ये कि जो ताइवान का मामला है उस रीजियन में उस मसले पर बलके इस खिते में भी चाइना और इंडिया को जो मामला है तो अम रहेगा और हालात बेहतर की दरफ जाएं खराबी की दरफ जाने के बज़ए क्या इससे ये उमीद रखी जा सकती है देखें जी ब है दूनों इंटेंसिफाई हुए हैं रीसेंट येर्स में लेकन दूनों ने उसको फार्दर जो है वो रेगुलेट किया है जो रैड लाइन कहेंचने की बातें की हैं और ये इनके दरम्यान कोई नए कांफलिक्ट नहीं है बलके कि ज़च्छता निस अफसादी से ये किसी इत्विलब्मेंट को और अमारी जो इंवेश्ट मेंट ए ऐसको डिस्टर्ब करें इसको हनूनने मजीद जो है वो कंफिर्म किया है इस समिट के हुआले से ये जो समिट हुआ है जिसका मतलब ये है कर आमरिका और चाइना जो है वो वर्ल्ड जो स्टेबलेटी है उसको य किसी तरीके से ना तो चैलेंज कर र रहे हैं ना गिसी को चैलेंज गरने देंगे लेक्न उसमें सवाल ये पड़ा होता है क् 데 उसका आप पूरी का कानी में कहीं अग्जेश्टी नहीं करता ना जी ट्वंटी के से ऊसके साथ को त congrक है ना international conflict के साथ जो है वो उसका तालक है और ना internally उसके पास को ऐसा फर्मूला है जिसको वो सामने रख के तो अपने अवाम को कम असकम एक उमीद के तोर पे तो दोस्तों ये वीडियो यहां पर होता है खत्म आपने देखा कि इस तरीके से ये G20 summit को लेकर response दिया जा रहा है G20 summit उन countries के लिए होता है जो top की 20 अर्थ विवस्ताएं होती है उस वही इस पे participate कर सकती है तो G20 summit को लेकर पाकिस्तान का response देना ही बनता है और इसके लावा इनको कुछ नहीं आएगा obviously क्योंकि ये top 20 में आते ही नहीं है भारत की बात करें तो भारत को जिस तरीके से response मिल रहा है उससे भारत की value का अपंदाजा लगा सकते हो कि हमारी कितनी value है और हम कितना valuable role play करते हैं दुनिया में अब ये हमें महसूस कराया जा रहा है प्राइम मिनिस्टर मोधी को जिस तरीके से response मिल रहा है obviously भारत एक इतनी बड़ी आवादी वाला दुनिया का साथवा सबसे बड़ा area वाला और दुनिया में इतना मतलब भाहर छटवा आदमी भारती होता है तो हमें अगर ये response ना मिले तो बहुत गलत है प्राइम मिनिस्टर मोधी जी के जो प्रयास है वो सहरानी है और इस तरीके के प्रयास के कारण हमें ये response ना है तो हमें बहुत अच्छी बात है अब G20 Summit में आप देखें अगर जाएं आप देखें जो बार्डन का जो response दिया उन्होंने जिस गर्म जोसी के साथ प्राइम निस्टर मोधी जी से मिले या फिर आप देखें मैकरॉन या फिर देखें अपरी सी सुनक और बहुत सारे दुनिया के ग्लोबल लीडर तो जिस तरीके का मोधी जी का स्वागत हुआ मोधी जी का स्वागत तो ठीक है उनसे जिस तरीके से गर्म जोसी से ग्लोबल लीडर्स मिल रहे हैं कि इसको देखकर पाकिस्तान की जलनी है पाकिस्तान के पास जलने के सेवा कोई रास्ता नहीं है पाकिस्तान आज भी भारत को एक ही नजर से देखता है कि भारत में मुसलिम असुरक्षे थे यह वो फालाना ठेकान है यही बात है को बहुत जल्दिक नहीं